जनक धरने को लेकर आज सहित इस मामले पर लगातार ग्यारहवां दिन है धरने को लेकर और यहाँ पर इनकी मांगे हैं, इन मांगों को लेकर हम जानेंगे क्या कुछ मांगे हैं। लगातार सरकार को अलग अलग यंत्रों से सरकार को आकर्षित कर रहे हैं, सरकार की ओर अपना ध्यान आकर्षित कर रहे हैं। सर, क्या कुछ मांगे आप?
ये जो आ, सरकार ने जो कानून बनाए, जो सरकार अभी नहीं है और जिन्होंने कानून बनाए, राज्यपाल ने साइन भी कर दिए, उनके नियम नहीं बनाएंगे तो कानून किसी काम के नहीं। शहरी रोजगार गारंटी में कहा कि 125 दिन का हम कानून पास किया, कानून पास हो गया, लेकिन आप नियम अभी भी नहीं बना रहे हो। 25 दिन का अतिरिक्त ग्रामीण रोजगार गारंटी मिलना था, उसके भी नियम नहीं बनाए। सामाजिक सुरक्षा के भी कानून बन गया, अब उसके आप नियम नहीं बनाओगे तो पेंशन में भी बहुत गड़बड़ झाला होने वाला है। सिल्कोसिस की नीति बन गई, लेकिन उसको लागू नहीं कर रहे हैं। तो गिग वर्कर कानून बन गया, उसके भी नियम नहीं बना रहे। तो हमारा मांग यही है कि जो बहुत ही जो ज़रूरी चीज़ थी, सामाजिक सुरक्षा की जो चीज़ें थी, उनको सरकार एक अंधेरे डब्बे में डाल के बैठ गई है और उनको जितना डिले करना चाह रही है, जितना धीरे धीरे उसको खींच रही है, मुझे लग रहा है वो केवल और केवल चुनाव का इंतजार कर रही है कि चुनाव हम 24 का जीते और उसके बाद इन सारी चीज़ों को हम डब्बे में डालें, जनता की सुनेंगे ही नहीं। तो उसी मांग को लेके ये धरना,
अगर सरकार आपकी मांगों को आचार संहिता से पहले नहीं मानती है तो आगे क्या रणनीति है?
हम जनता के बीच में जाते रहे हैं, जनता के बीच में वापस जाएंगे और जनता को कहेंगे जो जन जन हित का, जनता के हित के जो मुद्दे हैं उन पे अगर सरकार नहीं सुनती है तो फिर आप आपका जो अपना अधिकार है आपके हाथ में है, वो तो आप यूज़ करो।
बिल्कुल मांग है कि जो सरकार ने जो अधिनियम बनाया है, शहरी रोजगार हो या फिर अन्य तमाम जो अधिनियम है, उनको बना तो दिया लेकिन लागू नहीं कर रही। उनको लागू करने के लिए यहाँ पर धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। आज धरने को लगातार ग्यारहवां दिन है, लेकिन सरकार अभी तक इस इनकी ओर आकर ध्यान आकर्षित नहीं रही। बाबा जी, कहाँ से आए हो आप?
राजसमंद जिले से।
राजसमंद से। क्या मांग है आपकी?
यही मांग है साहब कहता है वही।
बिल्कुल, यहाँ पर देखो वरद बाबूजी भी यहाँ पर आए हैं जो कि अपनी मांगों को लेकर राज राजसमंद से जयपुर चलकर आए हैं, राजधानी जयपुर में अपनी मांगों को लेकर। सर, क्या कुछ मांग है आपकी? लगातार धरने को आज ग्यारहवां दिन है।
सर, रोज़गार हमारे को नहीं मिलता है और समय पे कोई काम नहीं हो पा रहा है, इसलिए धरने के माध्यम से आए।
धरने पर आई महिलाओं से भी हम जानेंगे कि कहाँ से कहाँ से राजधानी जयपुर में यह पहुंची है। कहाँ से आए हो आप?
मैं राजस्थान के धौलपुर ज़िले से हूँ और हमारा ये धरना लगातार ग्यारह दिन से चल रहा है, आज ग्यारहवां दिन है। तो हम लोग जो लोग जिनको वास्तविक में ज़रूरत है, उनके जो मुद्दे हैं उनको लेकर मांगे कर रहे हैं सरकार से, लेकिन सरकार हमारी बातें सुनना ही नहीं चाह रही, क्योंकि वो तो देखने में जो आ रहा है हमारे में, जो हम देख रहे हैं, जो समझ रहे हैं, वो ज़्यादातर हिंदुत्व को वरीयता दे रही है, ना कि गरीब के एक मुद्दे को। पेंशन वाला मुद्दा है तो उसमें बुजुर्गों की पेंशन काफ़ी टाइम से रुकी हुई है और रुकने के बावजूद भी कट कट के आ रही है। जैसे कि अब गिग वर्कर की बात की जाए तो उसकी कोई सामाजिक सुरक्षा नहीं है, कोई उसके लिए भविष्य की या उसके फ्यूचर का कोई सवाल ही नहीं है उसमें। जब गिग वर्कर कानून बनाया है तो उसको पूरी तरीके से लागू नहीं करवाया। जब भी हम लोग वर्कर से बात करते हैं तो उनका भी सीधा यही रहता है कि सरकार ने हमें आदेश नहीं दिया। तो सरकार ने जब पिछली सरकार ने जो दो दो करोड़ रुपए का जो बजट डाला था तो सरकार उसको क्यों लैप्स करना चाह रही है? हमारी जो लगातार जो मांगे हैं उन मांगों से क्यों भाग रही है? ऐसा लग रहा है कि अगर चुनाव से पहले ये सारी चीज़ें नहीं हुई तो जो हमारा हमारे हक की बात है, जैसे लोकतंत्र वाली बात बात करें, जो हम हमारा अधिकार है वोट देने का, तो हाँ हम जैसे लोग अगर मुद्दों की बात रखेंगे तो हम तो सरकार द्वारा चूज़ नहीं करेंगे।
बिल्कुल बड़ा मुद्दा यह देखने को मिला कि लगातार डबल इंजन की सरकार है, लगातार आरोप लग रहे हैं कि यह सरकार ज़्यादा हिंदुत्व को बढ़ावा देती है, ना कि बेरोजगारों को या युवाओं को। बिल्कुल आरोप लगा रहे हैं कि जो कानून लगातार बन, जो कानून लगातार इन्होंने बनाए हैं उनको ये धरातल पर नहीं कर रहे हैं, केवल कानून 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 ही रह गए। सर क्या कुछ, मैडम कहाँ से आए हो आप?
अ, मैं जयपुर से ही हूँ और अभी अ, जो ये है हमारा एसआर उसमें अ, डिस, अ, डिवीज़न कोऑर्डिनेटर हूँ। और ये जो धरना हमने लगाया है ये हमने लगाया है कि जो भी जितनी भी जनता है जिन जितने भी सरकार ने कानून बनाए हैं उनके नियम भी जल्द से जल्द लागू करें ताकि सभी अ, जैसे gig workers हैं जैसे नरेगा मजदूर है रो, अ, शहरी रोजगार गारंटी योजना के जो कानून बने हैं उस पे घुमंतु वर्ग के लिए जो कानून बने हैं उस पे और जो लोक कलाकार हैं उन पे जितने भी कानून बने हैं उनके नियम जल्द जल्द से जल्द लागू करें और उनको अ, पूरी तरह से न्याय मिले। दूसरा जो पेंशन वर्ग के लोग हैं उनको टाइम टू टाइम पेंशन मिले, राशन मिले, ये सारी सुविधाएँ जनता का हक है, अधिकार है, तो उनको समय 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 पर मिलना चाहिए।
तो साथियों, आज हम साथ साथ में ये बात भी करने वाले हैं। बैठो बैठो बैठो।
आचार संहिता लगने वाली है कुछ ही समय में, अगर आचार संहिता से पहले आपकी मांग नहीं मानी जाती है तो आगे क्या रणनीति रहेगी?
क्योंकि हम ये बात भी करने वाले हैं कि यहाँ से जाने के बाद हमें फ़ील्ड में क्या करना है, हमें गाँव में जाके, अपनी बस्तियों में जाके, शहर में जाके क्या करना है।
हमारी रणनीति यही है कि हमारा काम है कि अ, अ, सरकार को अ, जगाना और उनको ये कहना कि अ, जब तक जनता है तब तक आपका शासन है।
और आज हम कम से कम दो और मुद्दे हैं जो कि सरकार से लंबे समय से जिसकी मांग कर रहे हैं, उस पे चर्चा करें।
जब अगर जनता को ही उनका अधिकार नहीं मिलेगा और जनता को ही सुविधाएँ प्राप्त नहीं होगी तो जनता अ, क्या पता आपको अ, किस तरह से नज़रिए से देखें।
एक तो मुद्दा है जवाबदेही कानून। कितने लोगों को पता है जवाबदेही कानून की मांग है?
तो हम मेरा सरकार से यही गुजारिश है कि सरकार जागे और जनता की तरफ और उसकी समस्याओं की तरफ जरा देखे, नज़रिया रखे, क्योंकि चुनाव तो हर पाँच साल में आते हैं, जीत और हार लगे रहती है, लेकिन वही सच्चा हीरो है जो जनता को समझे और उनका उनके लिए कुछ करे और उनके समस्याओं को सुलझाए।
सबको पता है? तो ये मांग हमारी 2011 से है और 2011 से हम इस जवाबदेही कानून को बनाने की मांग कर रहे हैं। हम जवाबदेही कानून के बारे में भी बात करेंगे कि ये काम, ये कानून बनाने का जो हमारा संघर्ष है वो 2011 से कहाँ कहाँ तक पहुंचा, हमने अब तक क्या किया और क्या
सर आज ग्यारहवां दिन है धरने को, क्या कोई सरकार का नुमाइंदा यहाँ पर आपकी मांगों को सुनने के लिए पहुंचा है?
अभी तक एक दो मीटिंगें तो हुई है बट हमें कुछ अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला है।
हमें कुछ सफलता मिल पाई। तो पिछले एक तरीके से देखा जाए तो
तो हम यही चाहते हैं कि हमारी जो मांगे हैं उसको गंभीरता से सरकार को लेना चाहिए और जो कानून हैं उनके नियम जल्द से जल्द लागू किए जाने चाहिए।
तेरह चौदह साल हो गए हैं और वो संघर्ष जारी है जिसके अंदर हम दूसरा एक जो हमारे लिए अभी लेटेस्ट होने वाला है और वो है, क्या होने वाला है अभी आने वाले समय में?
और दूसरा ये है कि जो पेंशन से संबंधित बहुत सारी ऐसे नियम हैं जो अभी तक लागू नहीं किए हैं। तो हमारा मेन जो टारगेट यही है कि जो ये न कानून बने हुए हैं इनके नियम जल्द से जल्द लागू होने चाहिए।
क्या होने वाला है? इस देश के लोकतंत्र का सबसे बड़ा उत्सव होने वाला है और इस देश की जमहूरियत यानी इस देश की जनता अपने मुस्तकबिल को चुनने वाली है, अपने भविष्य को चुनने वाली है।
जी, जो नियम बनाए हैं, चाहे नरेगा के हो चाहे शहरी रोजगार के हो, जो नियम है उनको जल्द से जल्द लागू करे सरकार। सरकार से यही मांग है। इसी मांग को लेकर यहाँ पे जन हक धरना दिया जा रहा है। सर, कहाँ से बता रहे हो आप?
सर मैं सवाई माधोपुर से पधारा हूँ जी और आज
तो ये चुनाव जो होने वाला है वो लोकसभा का
क्या कुछ आपकी प्रमुख मांग है?
सर हमारी प्रमुख मांग तो एक जवाबदेही कानून है 2011 से चालू है।
चुनाव कहलाता है। भारत के अंदर किस व्यक्ति को हम, किस एक तरीके से पार्टी को हम, क्योंकि हमारी लोकतांत्रिक प्रणाली है उसके अंदर हम किसी एक व्यक्ति को नहीं भेजते, हमारे यहाँ प्रेसिडेंशियल नहीं है, हमारे यहाँ पर हम हमारे प्रतिनिधि भेजते हैं चुन के लोकसभा में, और वो प्रतिनिधि के किसी एक व्यक्ति को प्रधानमंत्री बनाते हैं।
पेंशन नहीं आती है लोगों की टाइम पे, बजट की समस्याएं हर बार बताई जाती है, लोग काफ़ी परेशान होते हैं। आ, पेंशन से ये मानो तीन तीन महीने तक अभी रुक गई थी आचार संहिता में जब एमएलए के चुनाव हुए थे, अब फिर से दोबारा चुनाव होने वाले हैं, फिर लोग परेशान होने वाले हैं। हम चाहते हैं पेंशन टाइम पे आए, नरेगा का पेमेंट टाइम से हो, शहरी नरेगा का भी हो तो ग्रामीण नरेगा का भी हो। सरकार ने चला रखी है टोल फ्री नंबर एक सौ इक्यासी, वो एक सौ इक्यासी पे लोग शिकायत करते हैं, लेकिन वहाँ पे बिल्कुल भी उनका कोई निवारण नहीं होता है, संतुष्टिपूर्ण जवाब नहीं दिया जाता है, वहाँ से उनकी शिकायत बंद कर दी जाती है।
तो इस प्रतिनिधि भेजने की जो व्यवस्था है जिसके अंदर हम चुन के भेजते हैं और वो जो चुनाव है उसको हम लोकसभा का चुनाव कहते हैं, क्योंकि वो जाकर लोकसभा में बैठते
लोग वैसे ही कम जागरूक हैं, ऊपर से जो जागरूक इंसान शिकायत करते हैं वो विभाग तक भेजी जाती है, लेकिन विभाग के कर्मचारी इस पर कुछ भी ध्यान नहीं देते हैं। सफाई से संबंधित ले लो, नरेगा से ले लो, सब अपनी मनमर्जी चला रखी है, सरकार ने मनमर्जी कर रखी है और कर्मचारियों ने भी साथ में मनमर्जी कर रखी है।
तो ये चुनाव में हमें बहुत सारी चीजों को ध्यान रखना होगा।
जी, प्रमुख मांग यही देखने को मिलती है कि जो नरेगा है, शहरी रोजगार है और पेंशन है, वह समय पर नहीं आ रही।
विशेष करके हमें एक तरीके की जागरूक नागरिक की भूमिका निभानी पड़ेगी, क्योंकि चुनाव के समय में सबसे ज्यादा क्या किए जाते हैं?
कानून बना दिया लेकिन कानून धरातल पर नहीं है। अब देखना यह होगा कि आचार संहिता से पहले क्या इनकी मांगों को सरकार मानती है या फिर ये मांगे मांगे ही बनी रह जाती है।
झूठे क्या किए जाते हैं?
सही कैमरा पर्सन के साथ मैं दीपेंद्र कुमार, the Nagari media, Jaipur.
तो झूठे वादे।